हेलो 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 एवरिवन और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे और आज का जो आप वीडियो है देखी रहे हैं बहुत ही खुबसूरत मेकप हुआ है और यह जो मेकप है पूरा ग्लामरस लुक है स्मोंकी आई है इसमें सब कुछ है तो चलिए देखते हैं कि आज का यह मे सबसे पहले मैंने कर लिया यहां पे क्लिंजिंग के बाद मैंने यहां पर एक क्रीम है जिसे मैंने इनके स्कृन पे अपलाई किया है तो जो आज की जो मेरी क्लाइंट है इनकी स्कृन थोड़ी ड्राय है और टी-zone एरिया है यानि की कॉंबि निचन चेन ताइप है सबसे पहले मैं इनके आइब्रोज पे पूरा आइबेस लगा रही हूं यहां पर जो सबसे लाइटर आइवरी शेड था वो मैंने लगाया है इनके ब्रो बॉन को इफेक्टिव दिखाने के लिए और नीची के आई लिट पे जो मैं करने वानी हूं वो लुक है आज का स्मोक के लिए मैंने यहां पर आइविरी शेड की बजाए हम पर सबसे जो डाकेस्ट ता इस पैलेट का वह मैंने लगाया है यहां पर आप देख सकते हैं यह सबसे पहली बार समझ लीजिए मैं नहीं किया है आभी तक किसी चैनल पर दिखाया नहीं गया है और इसके करने के For Every 52 का Magnetic palette और इसमें से जो ब्लक कलर है वो बहुत ही Z Black है बहुत अच्छा खासा ब्लैक है तो इसके लिए मुझे इसके पैलेट फॉरेवर को प्लेट होते हैं मुझे काफी हद तक बहुत पसंद आते हैं तो यहां पर देखिए जो ब्लैक कलर है उससे मैंने इनको side में और corner में पूरा मैंने apply कर दिया है और beach का जो space है वो मैंने खाली छोड़ा है और वो क्यों छोड़ा है वो आपको पता चल जाएगा तो यहाँ पर तब तक हम लोग मेक अप कर रहे हैं तब तक हम लोग यहाँ पर आप मेरा channel जो है और उससे भी मुझे कुछ सीखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक transition shade लेकर और पूरा जो smokey और उपर eye lid पर जो मैंने highlighted area दिया था उसको थोड़ा merge कर लिया है और इसके बाद जो beach का मैंने जो space छोड़ा था उसमें मैंने देखिए glittery purple करके जो shade था उसको मैंने apply किया यहाँ पर और इससे यह जो eye look है अब यहाँ पर complete हो गया है थोड़ा सा finishing touch मैं यहाँ पर दे रही हूं और काफी खूब सूरत लग रहा था यह model के उपर जो eye makeup मैंने किया था क्यूंकि इनकी आइस का जो एरिया था वह काफी हद तक बहुत अच्छा था और इसके लिए मुझे अपना जो बैस्ट करने का मुका मिला यहाँ पर और नीचे के जो eye lid है वहाँ पर मैंने इनको pink color का एक shade दिया था आइलाइन पर और फिर corner में जो smokey eyes पर जो color लगाया था वही मैंने corner से लेके पुरा एजे काजल थोड़ा सा apply कर दीजिया इसके पाद मैंने sugar का इनको काजल लगाया है और sugar का काजल काफी अच्छा है long lasting है और काफी finished look देता है तो यहाँ पर मैंने काजल से यह complete कर लिया यहाँ पर मैंने फिर eyeliner लगाने के लिए swiss beauty का gel liner लगाया है तो eyeliner मैंने पूरा apply किया और बहुत ही ज्यादा मोटा न लगाया न ज्यादा पतला लगाया है मैंने इसको मैंने एकदम medium range में इनको लगाकर यह look पूरा इनका complete कर दिया है तो आप देख सकते हैं और वीडियो में अगर आपको कुछ कोई look सीखना है या फिर कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो comment करकर यह मुझे जरूर बताईएगा और यहाँ पर मैंने पूरा eye makeup जब complete हो गया तो फेज को पूरा wipe out कर लिया और इसके बाद यहाँ पर मैंने लगाया है इनको forever 52 का primer और इसको बहुत ही अच्छी तरह से apply करने के बाद यहाँ पर मैं आगे प्रोसेस कर रहे हूं अच्छा आप एक चीज नोटीस कर रहे हूंगे मैंने यहाँ पर ring finger से इनके face पे जो क्यों लगाने चाहिए इसके बाद मैं कर रही हूं at die-pace के बाद ऐसको चाहिन आपर डिली जो है orange भार करेक्टर लगाती तो यहाँ पर मैंने पीच कलरेक्टर लगाया है तो वो रेड स्पॉट्स को हाइड करने के लिए और ये जो भी कलर करेक्टिंग मैंने की है इसको मैंने एक बार फोड़ा सा पाउडर से इसको लॉक कर लिया है ताकि वो जो फाउडरेशन जब हम लगाएंगे या फिर आगे जाके कॉंटूरिंग करें तो वो अपनी जगह से हीले नहीं इसके लिए क्योंकि उस पर्टिकुलर स्पेस को हमको छिपाना है जैसे कि इनको रेड स्पॉट्स था तो इसके लिए पाउडर जब हम लोग अपलाई कर देते हैं तो वो प्रॉपर उसी जगह पे रह जाता है इसके बाद मैंने इसके लिए लिए क्योंकि मैं फाउंडेशन कभी भी पर्टिकुलर एक ही शेड का नहीं लगाती हूं मैं हमेशा थोड़ा मिक्सिंग करके लगाती हूं तो इसके लिए तो देख सकते हैं इसके बाद मैंने फॉरेवर फिटीटू का जो मेरा कॉंटूर पैलेट है इसमें इनको कउन्टूरिंग भी कर दिये तो जो लाइटेश यह अलुरी फैर स्किन के मौडल मेरी तो इनको मैंने आइवरी शेड का पूरा हाइलेटेट पाट किया है और चांटूर के लिए मैंने गर्ट बिया और और बहुत ही देखिए अच्छे से सलीके से से आपको यहां पर देखें मैंने blending कर दी है है और यह जो हमारा प्रोसेस पूरा यह क्रीम प्रोडक क्रीम लग रहा है तब तक उसमें ब्लशर क्रीम, सब कुछ जो भी क्रीम वाले है वह पाट तब तक कर सकते हैं एक बार आपने इसको ना बेकिंग कर दी यानि कि अपने जब इसको पाउडर से लॉक किया तो इसके बाद आप क्रीम अपलाई नहीं कर सकते तो यहां पर देखें मैंने पूरा अच्छे से पूरा लगा दिया है इसके बाद मैं पाउडर वाले एक बार मैंने पाउडर से लॉक कर दिया इनको इनकी बेकिंग कर दिये तो अब मैं पाउडर वाला जो इनको प्रॉड़क लगा रही हूं तो इसमें मैंने फॉरवेर 52 का कॉन्टूरिंग पैलेट लिया है मेरा यह मेरा फेवरेट पैलेट उसको मैंने किया कफी प्यारा लग रहा था इनके ऊपर तो इनको मैंने चीक पे लगा दिया और भूपिश्ड का to के बाद मैं हाइलाइट अपलाई करती हूं तो उसका जो शाइन इफेक्ट है वो और जादा अच्छा आता है तो यहां पर मैंने लगाने के बाद फिर उसी हाइलेटर मैंने इनके आई लीट पर तो मैंने लगाया ही था लेकिन इससे थोड़ा सा टच अप दे दिया था कि व का सप 8 muê बंदर और म्होender है तो एक साइड पर आइब्डर्य पर स्कैच थे तो से वने बहुत ही अच्छा स्कैच होआ था उसे अब्रो जो है बहुत ही अच्छा शेप आया था और इसके वाद मैं लगा रही हूं यहां पर मैबिनीन का मास्कारा और एक हैर को मेरी आदत ह मैं एक एक हैर को बहुत ही अच्छे से के लगाती हूं और नीचे के आई-लिट पर भी देखिए आप मैंने पुरा अच्छे से हैर को लगा दिया है। तो मुछ भी आपको अगर क्वेश्चेन हो तो आप मुझे इसके बारे में पूस सकते हैं। इसके बाद मैंने लिप शेड के लिए कोई पर्टीकुलर— लिपस्टिक ना लेकर है एक司क जेड बनाया है इसके लिए मैंने आउट्लााइन पे वाइन शेड लिया है लाइट वाइन शेड और बीच में जो मैंने है एक निवूड कलर, जो पीच कलर का था उसको फील अप कर लिया है और लिप इनकी थोड़ी छोटी थे तो मुझे थोड़ा लिप डिफाइन करना पड़ा तो वह काफी अच्छे से हो गया था और मैंने इसके बाद लगा दिया और यह पूरा लुक आप देख सकते हैर को मैंने क्रिंपिंग भी कर ली और पू कैसा लगा यह मेकप देख के आप मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई